हलो फ्रेंड्स आपका स्वागत है मेरे यूटूब चैनल फैलो टू सक्सिज में दोस्तो आज मैं इस वीडियो में लाए हूँ भारती रेलवे में जो डिफरेंट स्टॉक्स हैं कोचिंग है वैगन है लोको है डेमो है मेमो है बी एलसी वैगन है इनमें जो wheel यूज किये जाते हैं जिसके wheel side कहते हैं उनके dia कितने होते है नए और condoming limit कितने होती है दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को subscribe कर ले वीडियो को पूरा देखें वीडियो पसंद आ 창्ट है तो लाइक करें और जाटा है और कमेंट करें चले दोस्तों, बताता हूँ आपको New Wheel डाया और Condemnist Wheel डाया कितना कितना होता है चले दोस्तों, सबसे पहले तो मैं लोको, भारती रेल्वी में जो लोको यूज़ कहा जाता है जिसे हम इंग्यन कहते हैं जिसे लोको मोटिव पूरा नाम होला जाता है उसका जो न्यू डाया होगा, वील न्यू डाया, हम किसके डाया की बात कर रहे हैं, वील के डाया की बात कर रहे हैं, और यहां पर हम बात कर लेते हैं, उसका कंडमिंग, कितने पर कंडम किया जाएगा, उसका डाया कितना होगा, तो लोको, लोको का जो नया डाया होता है, व माइनष जिरो यह दोस्तों जितनी भी क्वांटिटी है वो डाया जो है कि टो इंजयन हो चाहे गाइं मारा कोई सबींदर हो उसमें जो हमारे वील यूच की आते हैं उसका जो डाया है वो 1092 mm प्लस 5 माइनस 0 है जबकि इसको अगर हमें कंडम करना है तो हम इसको 1016 mm पर कंडम कर देंगे इसके आटे यह फोगी हमारे इसके वील के नए वील और उसके लिए अब दूसरे नमबर पे हम बात कर लेते हैं वेगन में ऑगन में दोस्तों दो प्रकार के हमारी भैसिक लिए यहां पर डॉलियां तो बहुत प्रकार के हैं जब्कि कंडम जो हम करते हैं, वो 906 M.A कंडम कर देता है। यह वेगन में हो गया, एक वेगन में हमारे हीं इक हमारे र ही स्टॉक होता है, जिसे इन B.L.C. बोलते हैं, यह तो हो गया B.C.N. BCNHL, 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 इन सब के लिए, लब कि जो बी-ल-सी है, इसका जो डाया होता है, नए का वो 840 mm होता है, और जो इसका जो कंडमिंग डाया होगा, वो 780 mm पे कंडम हो जाता है, ये वेगन में हो गया हमारा, अब हम बात कर लेते हैं, कोचिंग में, कोच में, कोच में हमारे पास दो ब्रेगार के कोच होते हैं, एक तो LHB कोच होता है, जिसकी फियड बोई होती है, तो फियड बोई का जो नए डाय होता है, वो 915 प्लस 4 माइनस 0 mm होता है, जबकि अगर हम इसे कंडम करना है, तो ये 845 mm पर कंडम कर दिया जाता है, इसका जो नए डाय है, वील का, 915 प्लस 3 माइनस 0 mm, ये तो नए हो गया, और कंडम जो करते हैं, इसको 825 mm पर कंडम कर देते हैं, ये होगे हमारा कोचिंग का, नमबर चार भी हम बात कर लेते हैं, हमारा, वो आता है, EMU, मेमू, ये डेमू, तो इसका जो नए डाय होता है, वो 952 mm का होता है, अच्छा, इसमें क्या होता है, कि ट्रेलिंग कार, मोटर कार, और एक HCCC, ये हमारे तीन प्रकार के, इसमें कोच कहें, या कार बोलते हैं उनको, वो हमारे लगे होता है, तो तीनों की नए डाय है तो सेम है, 952 mm, लेकिन जिनकी कंडमिंग साइज है, वो अलग-अलग है, जैसे ट्रेलिंग कार का जो है हमारा, वो 857 है, ट्रेलिंग कार का 857 हो गया, मोटर कार का 877 हो गया, HCCC जो हमारा है, इसका 865 mm हो गया, तो ये तीनों के लिए अलग-अलग कंडमिंग साइज है, ये हमारे हो गए इन सब की, लोकों का हमने देख लिया, जितने भी हमारे लोकों होंगे, चाहिए अलेक्टिक हो, चाहिए डीजल लोकों हो, 1092 नया, प्लस-पांच, माइनस-जीरो, और कंडमिंग 1016 पे, वैगन में बॉक्सें, बॉक्सें वील बोला जाता है, बॉक्सें को यह सा नहीं कि बॉक्सें में अकिला ही हो जोगा, बी-लसी अकिले को अगर हम छोग दिया जाए, तो जितने भी हमारे वैगन है, उन सब में 1000 mm का नया और 906 mm का कंडमिंग, बी-लसी वैगन में 840 mm और 780 mm, दोस्तों यह तो होगा हमारे वील के डाया, अब हम बात कर लेते हैं कि एक वील सेट, यह नि एक एक्सल, मैं यहांपर डाइग्राम बना देता हूँ, इससे आपको थोड़ा से क्लेर हो जाएगा, यह मैंने आपको एक एक्सल का डाइग्राम बनाँ है, जिसमें दो वील दिखाए गए हैं, ठीक है? तो यह हो गया, सेम एक्सल, एक एक्सल पर दो वील हैं, यह एक वील सेट कहलाता है, तो इसमें दो वील डिस्कifen, जिसा मिं वील कह सकते हैं, तो इनकी जो टाया में जो डिफ्रेंस होगा डूरिंग दोरान यानि इसको एकसे लेक असे लेख सकते हैं इसको हाटिंग की की बात करूँ तो मैं क्या बताने जा रहा हूँ वील डायमीटर डिफ्रेंस वील की डाया में कितने कितने का difference परेमिशिवल है या एलाउड है तो same axle अगर axle same है तो उस पर जो हमारा है वो अगर हम बात करें wagon के लिए wagon के लिए जो एलाउड है same axle पर 0.5 यह हमारा wagon हो गया ठीक है यहां हम बात कर लेते हैं coach और यहां बात कर लेते हैं हम यह तो हो गया wagon coach और loco ठीक है और एक और EMU का में नीचे बता दोगा सेम एकसल पर wagon के लिए 0.5 है coach के लिए 0.5 है और loco के लिए 0.5 है नमबर दो पर आएगा same bogey यह trolley तो wagon में जो है wagon में तो यह होगी हमारा 13 कोच में ही हमारा 5 mm यह सब mm में है आप एक चीज द्यान रखिए रेलेवे में कभी भी कोई डायमेटर कोई भी चीज अगर लिखी गई है तो वह हमें mm में यह होगी तो 0.5 mm 0.5 mm coach में लोकों में 0.5 mm सेम बोगी wagon में 13 mm हो जाएगा coach के लिए 5 mm हो जाएगा जबकि लोकों के लिए 3.2 mm है ठीक है दोस्तों इसी तरह से अगर सेम टू बोगी की बात कर लेते हैं दो बोगी अगर हैं तो उनमें जो वील यूज की जाएगे उनके डायमें क्या डिफ्रेंस होगा टू बोगी या एक coach एं या एक wagon कहते हैं या एक लोको की बात करना है तो बोगी अगर सेम कोच वैगन और लोको एक ही aado की दो बोगी या एक ही wagon की दो बोगई थाएं उनके डायमें तो बैगन के लिए जापाट करेंगे 25 mm कोच में जब बात करेंगे 13 mm और लोको में जब बात करेंगे तो 13 यह हो जाएगा हमारा 14.2 mm इस तरह से हमारे सेम कोच या सेम वैगन या लोको की दोनों बोगियों के वील के डाइमेटर में डिफरेंस है एक चीज अब और क्या रहेगी है EMU तो EMU का भी लिख लिख लिखे EMU क्या होता है पैसंजर के लिए होते हैं तो सेम रहेगा जैसे कोच के लिए होता है यसी तरह से 0.5 13 और 0.5 5 और 13 जो यहां पर लिखा है मतला सेम एकसल पे 0.5 सेम बोगियों के लिए 5 और एक ही एक ही ट् बोगियों में वह 13 mm का डिफरेंस होगा तो इस तरह से आज हमने इस वीडियो में भारती रेलवे में जो भी हमारे लोको हैं वैगन हैं कोच है उनमें जो वील डाया यूच की जाते हैं उनकी नया साइज और कंडमिक साइज को देखा और हमने यह भी देखा कि वील डाइम के लिए कितना हुआ दोस्तों आप वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताएं थैंक्यों दोस्तों